जिस तरह इन्होंने सैकड़ों की तादाद में मंदिर गिराए हैं, अगर उसी की तरह टिट फॉर टैट वो करना शुरू कर दे तो देखो कितना शोर मचाए हैं दुनिया में, कितना शोर मचे। लेकिन यहाँ पे होता है कोई कोई भी बात नहीं करता।
जब आपको इस्लामिक कानून चाहिए तो आपके लिए सबसे बेस्ट जगह तो यूएई है, सबसे बेस्ट कंट्री तो पाकिस्तान है।
कोई पत्थर फेंक रहा है, कोई चोरी कर रहा है, कोई गैंग बना रहा है। पूरे पाकिस्तानी वहां पे ग्रूमिंग गैंग चला रखे हैं उन्होंने, लड़कियों का रेप कर रहे हैं।
लेकिन क्या वजह है कि एक कम्युनिटी ऐसी है पूरी दुनिया में जिसके खिलाफ सारी दुनिया हथियार लेके खड़ी हो जाती है।
अपने नाम जो है वो भिखारियों की लिस्ट में ही ऐड करवानी है या हम लोग कोई तरक्की याफ्ता तरक्की की तरफ भी हम सोचेंगे? क्या हमारा ये क्या हमारे दिमाग में क्या भूसा भरा हुआ है?
एक तो वेस्टर्न कंट्रीज जाना पसंद करते हैं, वहां पर रहना पसंद करते हैं, और फिर वहीं के लोगों को आप उंगली उठा करके आंखों में आंखें डालकर कहते हैं तुम्हारा जो रिलीजन है वो खराब है, तुम्हारा जो कानून है वो खराब है और इस्लाम जो है वो सबसे बेहतर है, सबसे अच्छा है।
वो कहता है यार ये बाहर से बंदे आ जाते हैं, ये ट्यूनीशिया से और ये मोरक्को से और ये लेबनान से, इन लोगों ने नास मार रखा हमारे देश का यार, इन्होंने हमारे सड़कों पर ड्रामा कर रखा है, हमारे देश को बर्बाद कर दिया इन लोगों ने। अब ये लोग उठ गए और अब ये धीरे धीरे ऐसे कानून बना रहे हैं कि बाहर से आना नामुमकिन हो जाएगा और जो है अंदर उनको बाहर फेंको जो इलीगल है। तो अफ्रीका का एक देश है रवांडा, रवांडा के साथ उनका टाई अप हुआ कि भाई हम जितना भी कूड़ा कचड़ा है हम सब रवांडा डाल देंगे। रवांडा ने भी अग्री कर दिया, रवांडा ने बोला खजूर लाओ, खजूर लाओ, पैसे लाओ, रवांडा भेजो, तुम रवांडा जाओ, वहीं पर झिंगा लाला करो, यहां पे आने की जरूरत तुम्हें है नहीं।
जॉर्जिया मेलोनी जी ने कि यूरोप में इस्लाम को फॉलो करने वाले लोगों के साथ यूरोप के लोगों की कंपैटिबिलिटी नहीं मैच कर रही है और इस बात को मैं कंप्लीटली अग्री करती हूँ, क्योंकि हर रोज हम यहाँ पर जो 6% सुन्नी मुसलमान है भारत में, उन्होंने जो भगदड़ और हुड़दंगबाजी जो मचा करके रखी है भारत में, इसी तरीके से ये जब ब्रिटेन जाते हैं, जब ये इटली जाते हैं, जब ये यूरोप जाते हैं, फ्रांस जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, कहीं भी ये चले जाते हैं, जब आपको शरिया लॉ चाहिए, जब आपको इस्लामिक कानून चाहिए तो आपके लिए सबसे बेस्ट जगह तो यूएई है, सबसे बेस्ट कंट्री तो पाकिस्तान है। जितने भी लोग हैं उनको या तो पाकिस्तान जाना चाहिए या तो यूएई जाना चाहिए।
दुनिया को जो मुसलमानों से सबसे बड़ी शिकायत है वो ये है कि इनके दोहरे म्यार क्यों, और उन दोहरे म्यारों की वजह से दुनिया इनको मुनाफिक समझ। ये बात सच है कि जितनी गंदी हरकतें हमें नजर आती हैं, सरतन से जुदा, मंदिरों पे हमला, चर्चेस तोड़ देना, बाहर ऊंची ऊंची गला फाड़ फाड़ के अजाने देना, ये मेजोरिटी ऑफ मुसलमान ऐसे नहीं है। लेकिन अगर इनका वन या टू परसेंट भी करें, क्योंकि मुसलमानों की तादाद बहुत ज्यादा है, इसलिए दिखने में ऐसे लगता है जैसे सारे मुसलमान ऐसे हैं, तो मान लिया सारे मुसलमान ऐसे नहीं है, लेकिन जो वो मुसलमान जो ये हरकतें नहीं करते वो इस तरह के मुसलमानों को कॉल आउट क्यों नहीं करते?
और यूके ने बिल्कुल अक्रॉस द इंग्लिश चैनल किसको देखा है? यूके ने देखा है फ्रांस को। और इस बार जून और जुलाई में क्या हुआ? आधा फ्रांस जला दिया। किसने जलाया? कुछ रेडिकल इस्लामिस्ट मुल्क हैं आठ दस, उनके लोगों ने मिलकर आधा फ्रांस फूक दिया। क्या करोगे बताओ? हमारे मुल्क की सिटीजनशिप ले ली, नागरिकता ले ली, जला दिया, लॉयल्टी है ही नहीं। जिस कंट्री की सिटीजनशिप ली है उसके कल्चर को अडॉप्ट नहीं करना, जिस कंट्री की सिटीजनशिप ली है वहां के तौर तरीके अडॉप्ट नहीं करना, रादर उस कंट्री को बर्बाद करना है। ऐसा भी नहीं कि अपनी आइडेंटिटी मेंटेन करके अलग रहो, वो भी एक बात गलत है, वो नहीं करना चाहिए, लेकिन एक लेवल पे समझ में आता है if you are peaceful, but these guys are hardly peaceful. ये जाके और बैंड बजाते हैं जिस देश में होते हैं, वहां पे क्राइम, वहां पे रेप, वहां पे टॉर्चर, स्लेवरी, ये सब इनके दिमाग में ये सब घूमता रहता है कि किस तरीके से देखो हम मोरक्को में थे, हमने मोरक्को को आग लगा दी, अब हम पहुंचे फ्रांस, अब बॉस फ्रांस को कैसे आग लगाएं, बड़ा मजा आएगा जब फ्रांस जलेगा, ये इनका माइंडसेट है। तो अब इन्होंने बोला कि ऐसे जितने भी हैं ये, ये अफलातून वैरायटी, इन सबको निकालो और इन सबको रवांडा फेंको।
एक तो वेस्टर्न कंट्रीज जाना पसंद करते हैं, वहां पर रहना पसंद करते हैं, और फिर वहीं के लोगों को आप उंगली उठा करके आंखों में आंखें डालकर कहते हैं तुम्हारा जो रिलीजन है वो खराब है, तुम्हारा जो कानून है वो खराब है और इस्लाम जो है वो सबसे बेहतर है, सबसे अच्छा है। तो फिर तो वही बात पन्नों को पलट करके आ जा रही है कि आप तबलीग करने के लिए निकल रहे हो, आप दूसरे देशों में जा करके उन, उनको आप अफरा तफरी के माहौल में डाल रहे हो और अपने इस्लाम की तबलीग कर रहे हो। तो इसका मतलब यही साफ आ जाता है। और तबलीग क्यों ना करे इस्लाम, इस्लाम के मानने वाले, क्योंकि ये तो कुरान कह रहा है ना, आयत नंबर पांच सूरा नंबर नौ तो कह रहा है ना, इसका क्या है तर्जुमान क्या है? फिर जब हुर्मत वाले महीने गुजर जाए तो मुशरिकों को मारो, जहां तुम उन्हें पाओ और उन्हें पकड़ लो और कैद कर लो और हर जगह इनकी ताक में बैठो, और अगर वो तौबा ना करे और नमाज कायम ना करे तो इन, और ज़कात ना दे तो इनका कत्ल कर डालो। ये तो कुरान कह रहा है।
कि मुसलमानों के रवैये पूरी दुनिया में लोगों को रेडिकलाइज कर रहे हैं। india में हमें कहते हैं जी BJP आ गई, अगर आई भी और BJP अगर आप ये कहते हैं कि बड़ी फार राइट की हिंदू हिंदू कौमपरस्त किस्म की की पॉलिटिकल पार्टी, तो क्यों आई? क्यों पहले पचास साठ सालों में वो मुसलमानों को अपीस करते रहे? पहले उन्होंने वहां पे आपकी लोकल शरिया लॉ भी रखे, आपको अपीस करते रहे, ठीक है छोटे मोटे दंगे होते रहते थे, लेकिन उसके अलावा जो उनकी स्टेट है वो सेक्युलर रही और वो अपनी सेक्युलर स्टेट के ऊपर प्राइड फील करते थे। लेकिन अब वो सेकुलरिज्म को सेकुलरिज्म कहते हैं क्योंकि उन्हें यह लगता है कि जो कांग्रेस पार्टी है वो मुसलमानों को अपीस करती है। अपीस करने के बावजूद भी जो वहां के मुसलमान है, अगेन मैं सारों की बात नहीं कर रहा, वहां पे उन्हें ऐसे लगता है कि वो पहले मुसलमान है, इंडियन बाद में है, तो हिंदुओं को गुस्सा आया।
जी, मैं तो झेल रही हूँ भारत में भी चौदह परसेंट मुसलमानों में से बारह परसेंट तो ऐसे हैं जो रोज कहते हैं कि हमें शरिया लॉ चाहिए, और जिन्ना का बनाया हुआ उन्नीस सौ सैंतीस का शरिया लॉ अभी तक मनवाने पर लगे हुए रह रहे हैं, अभी भी चीख चिल्लाहट चली रही है।
ओके चले मान लिया हिंदू तो अज़ल से हमारा दुश्मन है, काफिर है, मुशरिकीन है, इसीलिए तो कायदे आजम ने हमें आजादी दिलवाई, मान लिया। लेकिन अब बाहर के मुल्कों में, गोरों के मुल्कों में, जिन्होंने पूरी दुनिया के लोगों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए, पूरी दुनिया के लोगों के लिए, लेकिन वहां पे चाहे वो नेदरलैंड हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, बर्तानिया हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, इन सारे मुल्कों में वेस्टर्न वर्ल्ड जो है, पोलैंड वगैरह ने इनको घुसने नहीं दिया था, वहां पे अभी अमन है, चेक रिपब्लिक, सर्बिया, पोलैंड, इन मुल्कों में मुसलमान नहीं है, वहां पे आपको इसलिए वहां से वीडियोस नहीं निकलती हुई नजर आती। जिन मुल्कों ने अपने दरवाजे खोल दिए आपके लिए, उनके पंगे इंडियन से भी हो सकते थे, हिंदुओं से भी हो सकते थे, वियतनामियों से भी हो सकते थे, चाइनीज से भी हो सकते थे, रशियन से भी हो सकते, लेकिन जब वो इधर आए वो रच बस गए, उनके अपना कल्चर है, अपने कल्चर को प्रिजर्व करते हैं, लेकिन वो फड्डा नहीं लेते लोकल कल्चर के साथ, वो आते हैं, सिमुलेट हो जाते हैं, लेकिन एक कौम है।
पूरे यूरोप में ये हो रहा है। ये बात मैं कब से बोल रहा हूं, अपना माथा पच्ची कर रहा हूं भाई, मैं वीडियोस में बार बार यही बोल रहा हूं कि पूरे यूरोप में अब एक राइट विंग टाइप की मूवमेंट चल पड़ी और कई कई जगह तो एक्सट्रीम राइट विंग की मूवमेंट चल पड़ी। वो कहते हैं कि हमें चाहिए नहीं यार, निकलो यहां से, भागो यहां से, भागो, ये हमारा देश है, हमें नहीं चाहिए तुम। पोलैंड मना कर रहा है, Poland is refusing to take, मुंह पे पोलैंड वाले मना करते हैं यार नहीं लेंगे। लोग कहते हैं कि नहीं आप रेसिस्ट हैं और आपके इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन, उसने बोला कोई ऑब्लिगेशन ऑब्लिगेशन नहीं है, हमारा देश है, नहीं आने देंगे, भागो यहां से, हट। अब नेदरलैंड्स में कौन आ गया आपका? गर्ट विल्डर्स। गर्ट विल्डर्स क्या बोल रहा है? कह रहा भागो यहां से, निकलो यहां से, मेरे देश में कोई आने की जरूरत नहीं। धीरे धीरे पूरे यूरोप, फ्रांस में ये मूड बन रहा है, इटली में ऑलरेडी ये मूड है, मेलोनी वहां पे बैठी है, उसका तो मूड ही ऐसा ही है मेलोनी का। अब इंग्लैंड में ये मूड बन रहा है, सुएला ब्रेवरमैन जैसे जो कह रहे हैं बंद करो, बंद करो, जो इमिग्रेंट आता है, जो यूके में रहता है, उसको हमारे देश को फायदा होना चाहिए। ये नुकसान वाले ठेके तुमने क्यों उठा रखे हैं यार? सारे के सारे नुकसान वाले ठेके उठा रखे हैं। कोई पत्थर फेंक रहा है, कोई चोरी कर रहा है, कोई गैंग बना रहा है, पूरे पाकिस्तानी वहां पे ग्रूमिंग गैंग चला रखे हैं उन्होंने, लड़कियों का रेप कर रहे हैं।
अभी आपको पता है लंदन ने बोला पच्चीस हजार पाउंड लाओ तभी तुम लोगों की एंट्री होगी, वरना कोई एंट्री नहीं है। हम नहीं चाहते अपने मुल्क को बर्बाद करना। अभी यूएई ने भी रिस्ट्रिक्शन लगाई, सऊदीया ने भिखारी पकड़े। मुझे बताएं क्या हम लोगों ने अपना टैग भिखारियों की लिस्ट में, अपने नाम जो है वो भिखारियों की लिस्ट में ही ऐड करवानी है, या हम लोग कोई तरक्की याफ्ता कौम की तरफ भी बढ़ेंगे, या हम तरक्की की तरफ भी हम सोचेंगे? क्या हमारा ये क्या हमारे दिमाग में क्या भूसा भरा हुआ है?
जो, अ, भीख मांगने की आपने बात की ना, ये बात तो आप ना ही करें। इस सिलसिले में तो हम इंटरनेशनली सर्टिफाइड हैं, ये हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात है। हमने दुनिया से भीख मांगनी है, छोटे से लेकर बड़े लोग भीख मांग रहे हैं सब। आप
प्राउड टू बैग।
अब जर्मनी में ओलाफ शोल्स जो है वो बड़ा फार लेफ्ट का माना जाता था, जो कहता था इमाइग्रेंट्स के लिए खोल दो दरवाजे। अभी इटली की प्राइम मिनिस्टर के साथ मिला और उसने कहा हाँ भाई हमें ओवरहॉल करना पड़े, उनके ऊपर प्रेशर पड़ रहा है कि निकालो इन मुसलमानों को। और इसी तरह देखें कि किस तरह ये लंदन टावर ब्रिज के ऊपर अजान दे रहा मोमिन, इसका क्या मकसद है, ये क्यों ये करते हैं? और तुम भी मुसलमान हो, तुम्हें भी पता है, हमें भी पता है, हम भी मुसलमान। अंदर से इनको मजा आता है कि देखो हमने काफरों के दरमियान में जाके ये कर दिया। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब उनको समझ आ रही कि ये टेक ओवर के ड्रीम्स हैं, ये इस तरह अपने मुसलमानों को उभारते हैं। कहीं ये देखें रोम में कोलोसियम के सामने यहाँ पे खाली जगह है, वहां पे नमाज पढ़ी कोलोसियम के सामने। क्यों? हर जगह पे ये वो वाली जगह पिक करते हैं जहां पर अपनी धाक मनवा सके। ये उनके लैंडमार्क है, क्योंकि ये एक तरीके का मुतरादिफ है कि हमने झंडा गाड़ दिया। तो ये अब उनको समझ आ रही है कि ये मुसलमानों की क्या हरकतें हैं, ये क्या कारनामे हैं।
गला रेतना, लव जिहाद करना और ऐसे ऐसे अफरा तफरी की हुड़दंगबाजियों को ये कर रहे हैं। अब दूसरी बात ये आती है कि ये सऊदी अरबिया क्यों नहीं जाना चाहते हैं? क्योंकि ये सऊदी अरबिया इसलिए नहीं जाना चाहते हैं कि ये लव जिहाद करेंगे, मोलेस्टेशन करेंगे, बलात्कार करेंगे या किसी का मर्डर करेंगे, तो वहां तो मौत के बदले मौत मिलेगी। वहां तो अगर आप लव जिहाद कर रहे हो तो आपको मौत मिल जाएगी, वहां आप बलात्कार कर रहे हो तो आपके औजार काट दिए जाएंगे। तो इसलिए ये वेस्टर्न कंट्री को चूज करते हैं। ये भारत जैसे 82.7% सनातनियों के देश को चूज करते हैं।
जब मुसलमान के ऊपर, चाहे फ्रांस हो, अमेरिका हो, कनाडा हो या इंडिया हो, जब वहां पर कुछ होता है किसी मुसलमान, तो सारे इकट्ठे हो जाते हैं, सब शोर मचाने लग जाते हैं। क्यों मुसलमान अपने बजाय इसके रोने धोने के, विक्टिमहुड के, अपने अंदर अपने गिरेबान की तरफ नहीं झांक? लेकिन क्या वजह है कि एक कम्युनिटी ऐसी है पूरी दुनिया में जिसके खिलाफ सारी दुनिया हथियार लेके खड़ी हो जाती है? कि क्या ऐसी वजह है? आपको क्या लगता है क्यों मुसलमान जब इनके ऊपर कोई हिजाब के ऊपर बात हो जाए या किसी भी इनके किसी इशू के ऊपर बात हो जाए तो ये सारे इकट्ठे होकर शोर मचाने लग जाते हैं, लेकिन जब इनके अपने लोग हिंदुओं के साथ, क्रिश्चियनों के साथ, यहूदियों के ऊपर जुल्म करते हैं तो जो इसमें हिस्सा नहीं लेते वो उन लोगों को कॉल आउट क्यों नहीं करते? लेकिन अपने मुल्कों में क्या करते हैं? अपने मुल्कों में देखें क्या करते हैं। ये चर्च है,
ये देखें जी, सीडीए ने आज हमारा चर्च तोड़ा है यहाँ पे जी एट फोर इस्लामाबाद में। और ये देखें आप, सारी चीज़ें इसी तरह पड़ी हुई हैं।
चर्च तोड़ दिया, बाइबलें पड़ी हुई हैं, उनके जीसस के वो स्टैच्यूज पड़े हुए हैं, कोई बात नहीं, इनको कोई तकलीफ नहीं है। ये एक और टेम्पल देख, ये अमन पसंद मजहब, रिलीजन ऑफ पीस जो है, प्यार मोहब्बत का मजहब जो है, इसके अंदर घुस के, टेम्पल के अंदर घुस के वहां पे इसको तोड़ा रहा, कोई इनको रोकने वाला नहीं, कोई कुछ नहीं किया बाद में। इनके ये जो सो कॉल्ड मॉडरेट मुसलमान है, ये क्यों नहीं इसके ऊपर शोर मचाते हैं? इनका शोर तो बस उन्हीं के ऊपर होता है, गोरे ने ये कर दिया, गोरे ने वो कर दिया, पियर्स मॉर्गन ने ये हिजाब के ऊपर बात कर दी, हिंदुओं ने। इंडिया वाले अभी भी कहते हैं कि इंडिया में पाकिस्तान से ज्यादा मस्जिद है। इंडिया की अगर वही रेशो हो जो इन्होंने मंदिरों के साथ यहाँ पे किया, एक उन्होंने बाबरी मस्जिद गिराई, गलत, जिस तरह इन्होंने सैकड़ों की तादाद में मंदिर गिराए हैं, अगर वहां एक बाबरी मस्जिद पे इतना शोर मचा तो अगर वो वहां पे इसी के बदले में वहां पे वो उड़ाने लग जाए, इसी के देखा देखी, ये जो यही जो अभी वीडियोस आती हैं, इसको देखा देखी तो चलो जी हमने, मुझे याद है जब बाबरी मस्जिद गिराई थी हमने वहां पे जैन मंदिर तोड़ दिया था नीले गुंबद के पास लाहौर में। तो अगर उसी की तरह टिट फॉर टैट वो करना शुरू कर दे तो देखो कितना शोर मचाएंगे दुनिया में, कितना शोर मचे। लेकिन यहाँ पे होता है कोई, कोई भी बात नहीं करता। तो ये दोहरा मेयार है, मुनाफ्कत है, क्या कहें इसको। लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि इस तरह का ये जो झूठ के ऊपर बना हुआ निज़ाम है, ये जो मुनाफ्कत के ऊपर चलता हुआ निज़ाम है, ये हमेशा के लिए नहीं चल सकता।
जो इंडियन डायस्पोरा है वहां, जो हिंदुस्तानी है यूके, who are working there, they are known as model immigrants. क्यों? सबसे पहले हिंदुस्तानी लॉ अबाइडिंग है, वो अपना कल्चर आपको दिखाएगा, लेकिन इंडियन इंडियन कभी आपको ये नहीं बोलेगा कि तुम्हारा कल्चर खराब है, हमारा तुमसे बेहतर है। कोई हिंदुस्तानी आपको ये नहीं बोलेगा कि तुम्हारा मजहब खराब है, हमारा तुमसे अच्छा धर्म है, ये कभी नहीं बोलेगा। इंडियन मिक्स करेंगे, उसके ऊपर से जो इनका एजुकेशन का लेवल है, जो हार्डवर्क करते हैं, जो इनको पेरेंट्स से जो मिला है, संस्कार मिले, वो फिर आ जाते हैं into play. Everywhere you go, आप यूके में देखो, यूएस में देखो, जर्मनी में देखो, कनाडा में देखो, कहीं पर भी पूरी दुनिया में देखो, आपको अगर टॉप वन या टॉप टू इमिग्रेंट्स आप पूछेंगे लोकल से, सरकार से पूछेंगे, कोई भी सर्वे करवा लीजिए, आपको इंडियंस का उसमें नाम मिलेगा। These guys are the best of the best. क्यों? Because we work hard, we are not involved in crime, we are highly educated, और हमारे पास सबसे बड़ी बात संस्कार है। अब आपको अपने देश में लेने ही पाकिस्तानी और मोरक्कन, तो फिर तो फसाद हो गई आपके, क्योंकि उनके खुद के मुल्क में फसाद हो रहा है।